आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी का। आपका प्रश्न है, ऐसीटिक अम्ल की हाइड्राजोइक अम्ल के साथ सान्द्र H2SO4 अर्थात सान्द्र सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर क्रिया कराने पर बनता है। ठीक है, तो इसके लिए हमें चार विकल्प दिए हैं। पहला कह रहा है मीथेन, दूसरा विकल्प कह रहा है मेथिल एमीन, तीसरा विकल्प कह रहा है मेथिल साइनाइड तथा चौथा विकल्प कह रहा है एथिल एमीन। ठीक है, तो आइए हम अपने प्रश्न के उत्तर को देखते हैं। तो जैसा कि हमें यहाँ पर अभिक्रिया दी है कि ऐसीटिक अम्ल की हाइड्राजोइक अम्ल के साथ सान्द्र H2SO4 की उपस्थिति में अभिक्रिया। तो जब हम ऐसीटिक अम्ल की अभिक्रिया हाइड्राजोइक अम्ल से सान्द्र सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर कराते हैं तो इसके फलस्वरूप हमें मेथिल अमीन प्राप्त होती है और जो ये अभिक्रिया होती है ये हमारी शिमिट अभिक्रिया कहलाती है। ठीक है, तो आइए इसको यहाँ पर हम लिख लेते हैं कि ऐसीटिक अम्ल की अभिक्रिया, ऐसीटिक अम्ल जिसका हमारा सूत्र है C H three C O O H की अभिक्रिया हाइड्राजोइक अम्ल, हाइड्राजोइक अम्ल, ठीक है ना, जिसका हमारा सूत्र होता है एन थ्री एच, ठीक है ना, हाइड्राजोइक अम्ल से सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में, ठीक है ना, हाइड्राजोइक अम्ल से सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल यानी कि H2SO4 की उपस्थिति में, की उपस्थिति में कराने पर, कराने पर मेथिल एमीन, मेथिल एमीन प्राप्त होती है। ठीक है ना, मेथिल एमीन प्राप्त होती है तथा अभिक्रिया शिमिट अभिक्रिया कहलाती है, शिमिट अभिक्रिया कहलाती है। ठीक है ना, तो आइए जो इसकी अभिक्रिया को है और हम देखते हैं और इसका उत्पाद किस प्रकार से बनेगा हम ये देख लेते हैं। ठीक है, तो ये जो हमारा ऐसीटिक अम्ल है जिसका सूत्र है हमारा C H three C double bond O O H, इसकी अभिक्रिया जो है हमने कराई है अपने हाइड्रोजोइक अम्ल यानी कि एन थ्री एच से। तो जो ये एन थ्री एच है इसके जो हमारे इससे इसका जो है कुछ इस प्रकार से लिख लेते हैं हम यहाँ पर एच, ये एन और यहाँ पर ये द्विबंध बनाएगा इसके दूसरे नाइट्रोजन के साथ, इस पर जो है एकांश का धनावेश होगा और ये जो अगले नाइट्रोजन के साथ ये द्विबंध से फिर बनेगा जिसमें जो है एक अंश ऋणावेश को ग्रहण करा, अर्थात ये जो है नाइट्रोजन एक अधिक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है और ये वाला जो है एक कम इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है। ठीक है, तो इस प्रकार से ये जो हाइड्रोजोइक अम्ल है ये हमारे जो है अभिक्रिया करेगा। तो अब इसके साथ जब अभिक्रिया करता है तो जो है हमारा उत्पाद क्या बनेगा ये हम देखते हैं। तो ये H2SO4 की उपस्थिति में ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर अभिक्रिया करता है। तो ये जो हमारा एसिटिक अम्ल है, इसका जो CO2 है, अर्थात एक अणु तो ये कार्बन डाइऑक्साइड का निकल जाता है, तथा ये जो ऋणायन वो धनावेशित जो ये नाइट्रोजन है तथा ऋणावेशित नाइट्रोजन है, ये आपस में संयोग करके N2 बनाकर निकल जाते हैं, अर्थात एक नाइट्रोजन अणु बना लेते हैं। तो इस प्रकार से ये जो हमें यहाँ पर जो ये NH बचा, ये हमारा CH3H के साथ जो है संयोग करके ये हमारा मेथिल अमीन अर्थात CH3NH2 बनाता है। तो ये हमारा यहाँ पर बनेगा CH3NH2 प्लस एक अणु हमारा CO2 का बन गया तथा एक अणु जो है हमारा N2 का बन जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार से हमें क्या प्राप्त हो गया, मेथिल एमीन। ठीक है, और ये जो श्मिट अभिक्रिया है ये जो है एक कार्बन जो है कम करने के लिए अभिक्रिया प्रयुक्त होती है। अर्थात जब अम्ल की अभिक्रिया, जैसे कि हमने यहाँ पर दिया था एसिटिक अम्ल, ठीक है ना, इसकी अभिक्रिया जब हम हाइड्रोजोइक अम्ल से कराते हैं तो हमें एक कम कार्बन की जो है वह अमीन प्राप्त होती है। अर्थात जैसे कि देख सकते हैं हमें मेथिल अमीन प्राप्त हुई है। ठीक है, तो अतः यहाँ पर जो हमारा सही विकल्प होगा वो कौन सा होगा कि हमें यहाँ पर अभिक्रिया के उपरांत जो है मेथिल अमीन प्राप्त होती है, अर्थात जो विकल्प नंबर दो है वही हमारे प्रश्न का सही उत्तर होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हमारे प्रश्न का उत्तर पूर्ण होता है। आशा करता हूँ आप सभी को उत्तर समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।